हेलो एवरीबॉडी, तो उम्मीद करता हूँ आपका बलम पिचकारी वाला कॉन्सेप्ट इस होली पे पूरा हो गया होगा। अब हम क्लियर करेंगे अपना एपी वाला कॉन्सेप्ट, ठीक है। एपी में मैंने एपी क्या arithmetic progression मतलब समान अंतर, जैसे कि दो चार छः आठ दस, मैं ऐसे लिख देता हूँ, इनके बीच का अंतर समान है, दो दो का अंतर है। आप देखेंगे ये दो बड़ा है इससे, ये दो बड़ा है इससे, ये दो बड़ा है इससे, और ये दो बड़ा है इससे। इसे बोल देते हैं समांतर श्रेणी। इसके दो फॉर्मूले होते हैं, एन ए टर्म मतलब जोन सी संख्या आपको पता करनी है बराबर A plus N minus one और डी, जिसमें कि ए क्या होगी पहली संख्या जो कि हमारे पास यहाँ दो है, और एन हो गया जिस जोन सी भी संख्या हमें पता करनी है, जैसे कि हमें चौथी संख्या पता करनी है आठ, तो यहाँ एन क्या हो गया चार, डी क्या हो गया कॉमन डिफरेंस समान अंतर जो भी बीच का है दो। तो जैसे कि मान लो हमें चौथी टर्म पता करनी है इसकी, तो हम लिखेंगे इसे ए चार मतलब चौथी टर्म हमें पता करनी है, और लिखेंगे ए जो कि पहली संख्या है दो प्लस एन मतलब चौथी संख्या पता करनी है तो चार माइनस एक, डी का हो गया समान अंतर या सर्वांतर जो कि यहाँ पे दो है तो हमने लिख लिया दो। अगर हम इसे कैलकुलेट करेंगे यहाँ पे तो हमारे पास क्या आएगा, दो प्लस चार में से एक गए तीन दूनी छः, तो ये आ गया दो प्लस तीन दूनी छः, तो ये आ जाता है यहाँ पे आठ। इस तरह से हम निकाल लेते हैं जौन सी भी संख्या वो पेपर में पूछ रहा है। दूसरी बात क्या आती है, दूसरी आती है संख्या का जोड़ या योग। तो हमें पता करना है संख्या का योग, तो उसका क्या फॉर्मूला होता है, N by two two A N minus one D, और यहाँ पे प्लस है बीच में। या तो ये फॉर्मूला होता है, या फिर दूसरा जो फॉर्मूला होता है वो होता है N by two first term plus last term, ठीक है, या जितनी भी संख्या के हमें जोड़ी, ये दो फॉर्मूले होते हैं। तो अगर मैं सम पता करना है, जैसे कि एक दो तीन चार पाँच, ये पांच संख्या है, मुझे पांच संख्याओं का योग पता करना है, इन सबको जोड़ के क्या आएगा, तो मैं लिखूंगा sum of five terms, N यहाँ पे पाँच हो गया क्योंकि पांच संख्याओं के जोड़ हमें पता करना है, तो पाँच बटे दो और टू ए, दो गुणा ए क्या हो गया यहाँ पे दो, तो लिखा दो plus N minus one, N minus one पाँच संख्या है, पाँच में से एक गया चार, और डी कॉमन डिफरेंस कितना है यहाँ दो का। इसे हम सोल्व करेंगे तो पाँच बटे दो ब्रैकेट के अंदर दो दूनी चार प्लस चार दूनी आठ, तो यहाँ आ गया पाँच बटे दो गुणा आठ चार बारह, बारह से कटेगा छः, तो ये हो गया तीस।
तो इनका जो योग आ गया तीस आ गया। इसी तरह से अगर इसमें हम फॉर्मूले में लगाएं, देखो N by two number of term कितनी थी, पाँच बटे दो। पहली संख्या हमारे पास क्या है, पहली संख्या हमारे पास दो, तो हमने लिख लिया दो प्लस आखिरी संख्या क्या है हमारे पास दस, दस। तो इसे हम सोल्व करेंगे तो यहाँ से भी क्या आएगा, गुणा बारह, बारह कटेगा तो ये आ गया छः, तो यहाँ से भी तीस आ जाता है। तो ये दो फॉर्मूले होते हैं हमें, ये हम जब लगाते हैं जब हमें पहली और आखिरी संख्या पता हो, ये हम तब लगाते हैं जब हमें पहली संख्या पता हो और कॉमन डिफरेंस पता हो, और जितनी संख्याओं का योग हमें पता करना है वो तो दोनों में ज़रूरत पड़ेगी। ठीक है, ये मैंने अभी तक कराया था। अब जो आती है, जो मैं सिखाने जा रहा हूँ आज आपको, एक एडवांस लेवल सिखाने जा रहा हूँ, जो कि एडवांस लेवल के क्वेश्चन भी कराऊंगा मैं आपको, जो कि कंपटीशन लेवल में देखने को मिल जाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो अब बात आती है, देखो यहाँ पे बात आती है अजप्शन, दूसरी बात आती है अनजप्शन। ठीक है, इसमें क्या है, अगर सवाल में वो दे रहा है तीन संख्या की कोई समांतर श्रेणी है, तीन संख्या की कोई एपी है और उसे हमें माननी है, तो हम क्या मानेंगे। देखो अगर तीन संख्या की है तो हम मानेंगे एक बीच वाली टर्म मान लेंगे पहले तो ए, और उससे अगली मान लेंगे ए माइनस डी, इससे पहली मानेंगे ए प्लस डी। ऐसा क्यों मानेंगे हम, इसके पीछे रीज़न है कि अगर हम इन तीनों को जोड़ देते हैं तो हमारे पास क्या आएगा, जोड़ने के बाद थ्री ए निकल के आएगा और डी का काम तुरंत ख़त्म हो जाएगा, इसलिए हम इस तरह से मानते हैं। ठीक है, आगे आपको बहुत अच्छे समझ में आएगा हम क्यों मानते हैं। तो अगर हम पांच संख्याओं की बात करें तो तीन संख्या तो यही वाली होगी, तीन संख्या तो हमने यही वाली ले ली, मान लो ए माइनस डी और यहाँ पे ए प्लस डी, और यहाँ पे क्या लेंगे, यहाँ पे एक और ले लेंगे A plus two D, sorry गलत हो गया, ए माइनस है बीच में, माइनस टू डी, और यहाँ पे ए प्लस टू डी। ठीक है, ये यहाँ पे प्लस है, तो मतलब ऊपर की तीन संख्या तो हमने वैसी की वैसी ले ली और एक टू डी यहाँ पे जोड़ लिया, टू डी यहाँ पे जोड़ लिया। देखो अगर हम इन दोनों का गैप लेंगे बीच का, देखेंगे कितना अंतर है, तो यहाँ से हम घटाएंगे तो हमें पता चलेगा कि अंतर कितने का है, एक डी का अंतर है, है ना, एक डी का अंतर है। यहाँ पे देखेंगे हम कितने का अंतर है, यहाँ पे भी एक डी का अंतर है, तो सबका डिफरेंस सेम है। तो ये इस तरह से एपी ले लेते हैं। अगर ऊपर वाले की बात करें तो ऊपर वाले में भी एक डिफरेंस डी आएगा और इनका सम कितना आएगा, देखो डी आपस में कट जाएगा, ये minus two D plus two D से कट जाएगा, माइनस डी प्लस डी से कट जाएगा। ठीक है, तो इनका जो सम आएगा, जो योग आएगा वो कितना आएगा, एक दो तीन चार पाँच, पाँच ए बचेंगे इसमें। ठीक है, तो इसलिए हम इस तरह से लेते हैं। अब आ जाती है, चलो ठीक है, इतनी बात तो हो गई, समझ में आ जाती है। ठीक है, हम बात करें अगर हमें मोटी बेसिक बात ये हो गई कि अगर हमें लेना है ओड संख्या का, ओड संख्या मतलब जो दो से नहीं कटती, जैसे कि तीन पाँच सात का लेंगे तो हम इस तरह से लेंगे। हमें लेना पड़ गया, मान लो हमें लेना पड़ गया इवन संख्याओं का, इवन संख्या, इवन संख्या मतलब कि जो दो से कट जाती है, मतलब अगर हमें चार संख्या लेनी पड़ गई तो हम क्या करेंगे, देखो हम बीच में ए नहीं लेंगे, जैसे कि इसमें तो हम पहले बीच में ए लेते थे, इसमें क्या करेंगे बीच में ले लेंगे ए माइनस डी या ए प्लस डी, जो सा भी आप चाहे वो मान लें, और अंतर लेंगे, यहाँ इवन है तो दो दो का अंतर लेंगे, ठीक है। यहाँ देखो ओड का मतलब हो गया यहाँ पे वन, इवन का मतलब हो गया यहाँ पे दो, तो इसका मतलब है यहाँ पे टू डी का अंतर लेंगे। तो अगर हम ये मान लेते हैं ए प्लस डी एक संख्या हो गई, तो दूसरी संख्या हम लेंगे ए माइनस डी। अब देखेंगे दोनों का अंतर कितना है, दो डी का अंतर है, टू डी का अंतर है, तो यहाँ पे अगली जो संख्या लेंगे यहाँ ए प्लस थ्री डी लेंगे, और यहाँ पे जो अगली संख्या लेंगे ए माइनस थ्री डी लेंगे, ठीक है। तो कोई भी इवन नंबर होगा तो हम इस तरह शुरू करेंगे, उसके बाद दो दो का अंतर लेके हमें छः की लिखनी है, हम छः की लिख देंगे, चार तो ये हो ही गई। इसके बाद दो का अंतर और लिखेंगे तो ए प्लस फाइव डी, इधर भी ए प्लस फाइव डी, तो सॉरी माइनस फाइव डी, तो इस तरह से हम ले लेते हैं। इसी कॉन्सेप्ट पे एक सवाल लगाते हैं, एक धुआंधार सवाल आपके सामने पेश करते हैं। तो सवाल है there are three numbers in AP. AP में कितने नंबर है? तीन नंबर है, जिनका योग तीस है और उन्हें आपस में गुणा कर ले तो उनका जो प्रोडक्ट है वो क्या है, योगफल आठ सौ चालीस है, ठीक है। पहले तो हम क्या एपी मान लेते हैं, एक एपी जो मैंने तीन संख्याएं हैं तो हमने एक तो बीच वाली मान ली ए, एक यहाँ पे मान ली ए प्लस डी और यहाँ पे मान ली ए माइनस डी। तो अब आपको पता चलेगा हम ऐसे ही क्यों मानते हैं। तो वो क्या कह रहा है कि इनका जो योग है, सम है, वो कितना है, सम है। अगर मैं इसे जोड़ लेता हूँ A minus A D plus A plus A plus D, ये मैंने जोड़ लिया, इनका तीनों का योग कितना दिया हुआ है, तीस दिया हुआ है, ठीक है। अब यहाँ से हम देखेंगे क्या ये वाला डी तो इस डी से कट जाएगा और बाकी क्या बचा, थ्री ए बच गया। थ्री ए जो बचा वो बराबर हो जाएगा तीस के, और यहाँ से निकल के आ गया ए बराबर दस निकल के आ गया। इतना किस्सा तो हमारा ख़त्म हो गया। अब वो क्या कह रहा है, जो प्रोडक्ट है इनका, देखो प्रोडक्ट का मतलब है ए माइनस डी की गुणा करेंगे हम ए प्लस डी से और ए से, मतलब ये तीनों ले लिए मैंने, ठीक है, थोड़ा आगे पीछे कर दिया लेकिन तीनों आ गए। तो ये तीनों का कितना है, आठ सौ चालीस है।
अब यहाँ से देखेंगे, देखो ए तो हमारे पास कितना है 10, हम यहाँ पे लिख लेते हैं, पहले इन दोनों को देखते हैं, ठीक है। ए तो हमारे पास 10 है ही, वो उधर कट जाएगा तो वो बात बाद में करेंगे। पहले क्या है, A minus D A plus D. देखो एक फॉर्मूला होता है किसका, ए प्लस बी और ए माइनस बी, ये अलजेब्रा का फॉर्मूला है जो कि बराबर हो जाता है A square minus B square के, ठीक है। आपने कहीं ना कहीं देखा होगा, सुना होगा। तो इसे मैं लिख लेता हूँ A square minus D square, और जो ए था ये ए ऐसे ही रहने दिया, बराबर 840। अब जहाँ जहाँ ए है वहाँ वहाँ पे हम क्या रख देंगे, 10 रख देंगे। तो ये क्या हो गया, 10 का स्क्वायर माइनस डी का स्क्वायर, डी हमें नहीं पता अभी, और यहाँ पे ए आ गया 10, 10 बराबर 840। ये 10 इधर गुणा में है, दूसरी तरफ जाएगा तो भाग में आ जाएगा, मतलब ये नीचे इसके ऐसे चला जाएगा, ये ऐसे चला जाएगा और ये 10 से 10 कट जाएगा, ठीक है। ये मैं काट देता हूँ। अब हमारे पास क्या आ गया, टेन स्क्वायर, देखो हमारे पास आ गया ten square minus D square बराबर चौरासी, ये आ गया हमारे पास। अब टेन स्क्वायर का मतलब हो गया 10 का स्क्वायर करेंगे हम तो 100 माइनस डी स्क्वायर बराबर चौरासी, डी स्क्वायर दूसरी तरफ जाएगा, इधर माइनस का है दूसरी तरफ जाएगा तो प्लस का हो जाएगा, और चौरासी दूसरी तरफ जाएगा, ये प्लस का है तो ये माइनस का हो जाएगा चौरासी, तो ये हो गया चौरासी बराबर डी स्क्वायर। इस 100 में से हम चौरासी घटाएंगे तो हमारे पास क्या आया, 16 बराबर डी स्क्वायर। अगर हम यहाँ से डी निकालेंगे तो डी बराबर हो जाएगा रूट सोलह प्लस माइनस, तो यहाँ पे आ गया प्लस माइनस चार। अब कुछ बच्चे सोच रहे होंगे ये प्लस माइनस कैसे आया, ठीक है, अभी से रहने दीजिए, यहाँ पे इसका कोई यूज़ नहीं है। तो डी आप चार समझ लीजिएगा, ये मैं बाद में बताऊंगा ये प्लस माइनस कब आता है, ठीक है। तो यहाँ पे डी आया, डिफरेंस आया चार। अब वो सवाल में क्या कह रहा है, सवाल में पूछ रहा है कि लार्जेस्ट, लार्जेस्ट संख्या बताओ इस एपी की। देखो जो हमने एपी मानी थी, ये एपी मानी थी, ये हमने एपी मानी थी, ठीक है, जिसमें से, जिसमें से ए निकल के आया हमारा दस, दस पहली संख्या हो गई हमारी दस माइनस डी जो कि है चार, और दूसरी क्या थी ए, ए का मतलब दस, तीसरी थी ए प्लस डी मतलब दस प्लस चार, कितने हो गए दस प्लस चार, ये थी भाई। यहाँ पे ए की जगह मैंने दस लिख लिया और डी की जगह चार लिख लिया, इतना ही क्या है। तो हमारे पास जो ए पी आ गई वो कितनी आ जाएगी छः दस चौदह की। सवाल में पूछा गया है कि सबसे बड़ी वाली बताओ संख्या कौन सी होगी, वो होगी हमारी चौदह।
ठीक है, अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। देखो अगला सवाल भी कुछ इसी तरह से है, लेकिन इसका थोड़ा सा लेवल अप है। तो इसमें क्या है, the sum of four consecutive term in AP is चवालीस and the ratio of the product of first and fourth is to the product of second and third is fourteen ratio fifteen, find the largest number. तो क्या है, चार पदों की एक समांतर श्रेणी है जो कि लगातार चार पदे हैं, पद हैं, जिसमें कि तो हमें ऐसी कौन सी श्रेणी ले सकते हैं, मैंने बताया था कि चार पद, यहाँ पे बात हो रही है चार पद की, हमें श्रेणी माननी है। तो चार पद है, इसका मतलब इवन है, इवन का मतलब मैंने बताया था दो, इवन का मतलब मैंने बताया था दो, इसका मतलब क्या है, डिफरेंस हमें कितने का लेना है, टू डी का। अगर ओड हो जाती, ओड का मतलब होता है वन, वन का मतलब होता है हमें वन डी का डिफरेंस लेना है, मतलब एक डी का। तो यहाँ पे क्या है, इवन है, तो हम क्या दो डी का लेंगे। तो यहाँ पे हम पहले मान लेते हैं ए माइनस डी और यहाँ पे दूसरी हो जाएगी ए प्लस डी। ठीक है, दो डी का डिफरेंस आ गया। उसके बाद अगर हम अगली भी लें तो दो डी का ए प्लस तीन इधर चिपका दो, ए प्लस ए माइनस तीन इधर चिपका दो। ऐसा चिपकाने से क्या फ़ायदा होगा कि हम जब इन्हें जोड़ेंगे तो हमारे पास डी आपस में कट जाएंगे, सॉरी ये थ्री डी है यहाँ पे, थ्री डी थ्री डी, ठीक है, डी आपस में कट जाएंगे और बचेगा ए हमारे पास। ठीक है, तो क्या कह रहा है सवाल में, तो जो उनका सम है, योग है, वो कितना है, चवालीस। तो अब इन्हें हम जोड़ लेंगे आपस में। तो अगर मैं इन्हें जोड़ लूँ सबको तो क्या होगा, ये थ्री डी तो थ्री डी से कट जाएगा और ये वाला डी इससे कट जाएगा, बचेगा क्या, एक दो तीन चार, तो फोर डी हमारे पास बच जाएगा जो कि दिया हुआ है चवालीस। तो चार से चार, सॉरी फोर ए बराबर चवालीस, तो चार से ये ग्यारह बार कटेगा, तो ए हमारे पास कितना आ गया, ग्यारह। क्लियर। अब क्या कह रहा है वो, अब वो बोल रहा है, ठीक है, मैंने वापस से इसमें प्लस का निशान हटा दिया, ये चार वही पद आ गए फिर से। तो अब वो क्या बोल रहा है, जो रेशो है किसका, प्रोडक्ट ऑफ ये सेकंड और थर्ड वाले का और फर्स्ट और लास्ट, फर्स्ट और फोर्थ वाले का जो प्रोडक्ट है उनका रेशो दिया हुआ है। तो उसने जो दिया हुआ है product of first and fourth, first and fourth का प्रोडक्ट लें हम तो क्या आ जाएगा, ए माइनस थ्री डी और ए प्लस थ्री डी, ये आ जाएगा, बटे बीच के दो मतलब सेकंड और थर्ड का लें प्रोडक्ट, तो A minus D A plus D बराबर कितने दिया हुआ है, चौदह रेशो पंद्रह का इन्हें दिया हुआ है, चौदह रेशो पंद्रह का। जैसे मैंने पिछले सवाल में बताया था, क्या बताया था कि ए प्लस बी और ए माइनस बी को हम गुणा करें तो अलजेब्रा के हिसाब से इसका उत्तर आएगा A square minus B square.
ठीक है, तो ये यहाँ पे भी वही है, तो हमने इसे ए स्क्वायर बी स्क्वायर की फॉर्म में लिखेंगे, तो A square minus nine D square बटे A square minus D square बराबर चौदह बटे पंद्रह। ये बात हो गई। अब हम क्या कर सकते हैं, अब हम ए की जगह ग्यारह रख सकते हैं, जहाँ जहाँ ए है वहाँ वहाँ ग्यारह रख सकते हैं, या अभी रहने देते हैं। अभी क्या करते हैं, पहले से थोड़ा सा सोल्व कर लेते हैं। तो इस चीज़ को मैं अगर यहाँ पे लिखूँ तो ये क्या है, ये पंद्रह की गुणा इससे होगी तो आ जाएगा पंद्रह ए स्क्वायर, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर रहा हूँ मैं अभी यहाँ पे, और पंद्रह निम्मे एक सौ पैंतीस माइनस एक सौ पैंतीस डी स्क्वायर बराबर हो जाएगा चौदह ए स्क्वायर, चौदह ए स्क्वायर माइनस चौदह डी स्क्वायर। ठीक है, ये मैंने क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करके यहाँ पे लिख दिया। अब इसे करेंगे, चौदह इधर जाएगा तो ये माइनस का बन जाएगा, तो पंद्रह ए स्क्वायर माइनस चौदह ए स्क्वायर बराबर ये तेरह दूसरी तरफ जाएगा, सॉरी यहाँ पे पंद्रह था, सॉरी एक सौ पैंतीस डी स्क्वायर, एक सौ पैंतीस था यहाँ पे, तो एक सौ पैंतीस डी स्क्वायर माइनस चौदह डी स्क्वायर, ये बात हो गई यहाँ पे। इसमें से मैं घटा लेता हूँ तो यहाँ बचेगा ए स्क्वायर बराबर, इसमें से चौदह घटाऊंगा तो कितना बचेगा एक सौ इक्कीस डी स्क्वायर। ए की जगह हमारे पास क्या था ग्यारह, ए की वैल्यू हमने ग्यारह निकाल ली, तो ग्यारह का स्क्वायर करेंगे कितना आ जाएगा एक सौ इक्कीस बराबर एक सौ इक्कीस डी स्क्वायर। यहाँ से एक सौ इक्कीस दूसरी तरफ जाएगा तो आ जाएगा एक सौ इक्कीस बटे एक सौ इक्कीस बराबर डी स्क्वायर। ये इससे कटेगा तो डी स्क्वायर हमारे पास आ गया, डी स्क्वायर हमारे पास कितना आ गया एक, डी हो गया मतलब डी का मतलब हो गया प्लस माइनस वन, मतलब डिफरेंस हो गया हमारा एक। ठीक है, तो अब अब पूछ रहा है कि लार्जेस्ट नंबर कौन सा था। अब हमारे पास लार्जेस्ट नंबर है ये वाला। अब इसमें क्या है, बस हमें वैल्यू रखनी है। ए हमारे पास कितना था ग्यारह, मैंने रख लिया ग्यारह प्लस थ्री डी कितना है एक, तो मैं तीन की गुणा एक से करूँगा तो ये कितना आ गया ग्यारह प्लस तीन बराबर चौदह। हमारा क्या आ गया लार्जेस्ट नंबर आ गया चौदह। मैं एपी की बात करूं तो वो एपी क्या होगी ग्यारह, ग्यारह माइनस थ्री डी, तो ग्यारह में से अगर तीन घटाएंगे तो कितना बचेगा आठ, और ये कितना हो जाएगा ग्यारह माइनस एक तो मतलब कि दस, ग्यारह प्लस एक मतलब कि बारह, ग्यारह प्लस थ्री डी मतलब कि चौदह। ये वो एपी थी। ठीक है, आठ दस बारह चौदह की वो एपी थी। तो इस तरह के सवाल इस तरह से करते हैं।